Hello friends, welcome to all EDUCATE ACADEMY. मैं हूं अविनाश कुमार। आज हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पर पंचायती राज में अंकेक्षक की बहाली होने जा रही है। इसमें कितनी बड़ी बहाली होगी इसके ऊपर हम लोग बात करेंगे और साथ में हम लोग बात करेंगे कब से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे और कौन अप्लाई कर सकता है इसके ऊपर। तो आप सभी लोग जानते हैं कि जो बिहार में पंचायती राज विभाग है, अवार्ड के जो अवार्ड का पद होते थे उसे समाप्त किया जा रहा। तो अब जो यहाँ पर काम किए जाएंगे, एक परमानेंट ये जॉब जो रहेगा परमानेंट जॉब रहेंगे और इसी तरह से कुछ कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर उसके जगह पर जो अवार्ड जॉब जो अवार्ड का पद है उसे समाप्त करने के बाद ये सारी चीज़ें रहेंगे। तो आप सभी लोग जानते हो कुछ दिन पहले पंचायती राज में अंकेक्षक बहाली के ऊपर अपडेट आई थी। तो अब बहुत जल्द आपको भी इसका विभाग जो है अलग से बना दिया गया। अब विभाग जब बन गए हैं तब इसके बहाली में अब आने में चांसेस बहुत जल्द हो गए और कितने बहाली होंगे इसके ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है। तो चैनल को सब्सक्राइब आप सभी लोग कर लें। 2000 से अधिक होंगे अंकेक्षक का बहाल होंगे बिहार में, जो होगा टोटल बहाली 2000 से अधिक होंगे। पंचायती राज विभाग के अपने अंकेक्षक बहाल होंगे। इसके लिए अंकेक्षक समांग का गठन किया गया, जो इसका एक आयोग है, एक विभाग का गठन किया गया और इसे विभाग में ही शुरू की जाएगी बहाली। और इसका विभाग जो है शुरू पहले सृजन के लिए प्रस्ताव भेजे गए थे, सॉरी प्रस्ताव नहीं, प्रस्ताव तैयारी करने के लिए एक प्रारूप तैयार करने के लिए, और इसका प्रारूप जो था तैयार हो चुका है। यहाँ पर राज्य स्तर पर और पंचायती स्तर पर बनाए जाएंगे, जिसमें 4 पंचायत पर एक अंकेक्षक रखे जाएंगे। बिहार में 8,386 पंचायतें हैं। इस तरह 2000 से अधिक अंकेक्षक नियुक्ति की जाएगी। पंचायती राज में अंकेक्षक सवांग के गठन वित्त विभाग के सहमति से ले ली है। जो सहमति है, जो, आ, प्रोसेस, जो प्रोसेस प्रारूप लगाया गया था उस समय, अब इस प्रारूप को जो आयोग है, आयोग बनाने के गठन का मंजूरी मिल गई है। प्रस्ताव को सामान्य प्रशासन विभाग में भेजा गया और सामान्य प्रशासन से भी स्वीकृति, कैबिनेट से भी मंजूरी ली जाएगी। अभी कैबिनेट से मंजूरी लेना बाकी है, तो ये आपको नोटिफिकेशन देखने को भी मिलेगा ना, तो जनवरी के महीने में लास्ट वीक तक आपको मिलेंगे। प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। ये नियुक्तियां अस्थायी होगी, यहाँ पर कोई कॉन्ट्रैक्ट बहाली नहीं, इसमें एग्जाम के थ्रू एग्जाम बहाली ली जाएगी। और इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन होगा, क्योंकि एक ऑडिटर पद है तो यहाँ पर ग्रेजुएशन आपका होना ज़रूरी है। इस पद के लिए रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपका ग्रेजुएशन होना बहुत ज़रूरी है। एक तरह से ये पद जो है S S C G L level के पद है, तो यहाँ पर आपको ग्रेजुएशन होना आपको ज़रूरी है। आ, किसी भी सब्जेक्ट में हो, ऐसा कुछ डिप्लोमा वगैरह कुछ नहीं रहेगा, पर आपको नॉर्मल ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट से होना ज़रूरी है इस पद के रजिस्ट्रेशन के लिए। विभाग में अंकेक्षक स्वर्ग सॉरी बन रहा है। पंचायत राज के अंकेक्षक बड़ी संख्या में अंकेक्षकों की जरूरत पड़ी है और बाहर से अंकेक्षकों से सेवा लेना पड़ती है, तब यहाँ पर भारत की रहेंगे।
तो अभी के लिए यही अपडेट है। तो आप सभी को वेट करने होंगे मुश्किल से दो मंथ, यानी दिसंबर और जनवरी, यानी फरवरी फरवरी के फर्स्ट वीक या जनवरी के लास्ट वीक तक आपका इसका नोटिफिकेशन आने का पूरा संभावना रहेगा। और उससे बाद नहीं, उससे पहले ही आएंगे, उससे ज़्यादा लेट नहीं होगा। जनवरी में ही मैक्सिमम चांसेस है कि आपका नोटिफिकेशन जारी हो जाए। एक अच्छा अपॉर्चुनिटी आप सभी को मिलने जा रहा है। तो चलिए इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।